हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जो है phonenumbers की सारी इंफॉर्मेशन, सारी डिटेल्स को जो है एक्सट्रैक्ट आउट करेंगे with the help of Python. तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक पैकेज की नीड है जो हमें हमारे सिस्टम के अंदर, हमारे एडिटर के अंदर इंस्टॉल करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे अभी एक ऑनलाइन कोड एडिटर का यूज़ कर रहा हूँ, गूगल कोलैब का। आप कोई भी कोड एडिटर use कर सकते हैं, चाहे वो जुपिटर हो, I D L E हो, पाईचार्म हो। तो सबसे पहले हमें एक पैकेज इंस्टॉल करना है phonenumbers के नाम का। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कमांड लिखी pip install phonenumbers और उसको मैंने रन कर दिया because मैं ऑनलाइन कंपाइलर use कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मुझे हर एक कमांड को रन करना होगा। तो जैसा कि मेरा आउटपुट आ रहा है रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाई, because मैं इसको एक बार पहले जो है हमारे सिस्टम के अंदर इंस्टॉल कर चुका हूँ। नेक्स्ट पार्ट जो है आता है इसके अंदर हमारा importing libraries, import phonenumbers और उसके बाद फ्रॉम phonenumbers. अब phonenumbers लाइब्रेरीज के अंदर से मुझे कुछ जो है फंक्शंस को इंपोर्ट करना है। फ्रॉम phonenumbers इंपोर्ट, मुझे यहाँ पे एक Carrier फंक्शन की नीड है, जियो कोडर फंक्शन की नीड है एंड एट लास्ट मुझे यहाँ पे एक Timezone फंक्शन की नीड है। तो मैंने ये सभी जो है यहाँ पे क्या कर लिए, इंपोर्ट करा लिए। अब नेक्स्ट पार्ट आता है मेरा taking input from user as a phone number. तो मुझे क्या करना है, एक phone number की रिक्वायरमेंट है जो कि मैं यूज़र से इनपुट करवाऊंगा। तो यहाँ पे मैंने मोबाइल एनओ Mobile number के नाम से एक वेरिएबल लिया और यूज़र से जो है इनपुट लिया एक Mobile number का, और यहाँ पे मैंने उसे एक मैसेज दिया enter mobile number with country code. यहाँ पे जो है हमें यूज़र से इनपुट लेना है Mobile number का विद Country कोड। और लास्ट में जो है मुझे इसके अंदर क्या करना है, mobile number is equal to phonenumbers dot parse function का use करना है, जो कि क्या करेगा मेरे उस इनपुट को जो है उस पैकेज के अंदर ट्रांसफ़र कर देगा। इसके बाद जैसे मैं इसे रन करूंगा, यहाँ पे जो है मुझे एक Mobile number डालना होगा। तो मैं यहाँ पे रैंडमली एक Mobile number डाल रहा हूँ, प्लस नाइन वन और एंटर प्रेस। तो ये जो मेरा इनपुट है ये मेरा Mobile number वेरिएबल में सेव हो चुका है। अब नेक्स्ट मुझे क्या फाइंड आउट करना है, time zone of a phone number, कि जो यूज़र ने इनपुट डाला है, जिस Mobile number को उसने या जिस phone number को उसने Mobile number वेरिएबल के अंदर एज ए इनपुट ट्रांसफ़र किया है, उस Mobile number का Timezone क्या है। तो उस Timezone को फाइंड आउट करने के लिए जो है हमें यहाँ पे यूज़ करना है Timezone फंक्शन का। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली प्रिंट कमांड के थ्रू जो है उसे प्रिंट कराऊंगा। तो प्रिंट और पैरेंथेसिस के अंदर मैं Timezone फंक्शन का यूज़ करते हुए पास करूँगा time zone dot time zone four number, और उसके अंदर जिस नंबर का मुझे पास करना है वो मैं यहाँ पे डाल दूंगा। मेरा वेरिएबल अभी Mobile number है जिसके अंदर मेरा डेटा सेव है, तो वो मैंने यहाँ पे पास कर दिया और इसको मैंने रन कर दिया। अब इसके अंदर मेरा क्या आ चुका है, एशिया कैलकटा। जो यूज़र ने Mobile Number पास किया, सपोज़ मैंने यहाँ पे ये Mobile Number पास किया था, तो जिसका Country कोड क्या था, प्लस नाइन वन, तो उसका Timezone जो है एशिया के अंदर काउंट होता है, तो इसलिए इसने हमें आउटपुट दिया एशिया। और एग्जैक्ट इस नंबर का Timezone जो है वो मैच करता है कैलकाटा सिटी के साथ, तो इसने आउटपुट दे दिया हमें कैलकाटा। नेक्स्ट हमारा पार्ट आता है अब getting carrier of a phone number, यानी जो Mobile Number या Phone number यूज़र ने इनपुट किया है उसका Carrier कौन है, यानी वो बेसिकली किस कंपनी का जो है Mobile Number है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे प्रिंट फंक्शन में फंक्शन पास करूँगा carrier dot name for number function का use करते हुए मैं एक्स्ट्रा पैरामीटर पास करना पड़ेगा लैंग्वेज का। तो मैंने यहाँ पे ई एन पास किया है इंग्लिश के लिए, और जैसे ही मैं इसे रन करूँगा इसने मुझे आउटपुट दे दिया आइडिया, because ये एशिया, एशिया कैलकाटा का नंबर है और इस नंबर का Carrier जो है, इस नंबर की कंपनी जो है वो आइडिया है, तो इसने हमें आउटपुट दिया Idea. Next we have to calculate the region information, यानी बेसिकली वो Phone number जो है किस Region से बिलोंग करता है। तो उसके लिए मुझे यहाँ पे अगेन मैं प्रिंट फंक्शन का use करूँगा, because मैं एक ही लाइन के थ्रू जो है आउटपुट चाहता हूँ, तो मैं डायरेक्टली प्रिंट कर रहा हूँ प्रिंट। जियो कोडर फंक्शन का हम use करेंगे अगर हमें Region पता करना है तो, और dot description for number and again उसके अंदर हम जो है पैरामीटर पास कर देंगे Mobile Number. तो इस geo coder dot description for number function की हेल्प से जो है हम Region की इंफॉर्मेशन फाइंड आउट कर सकते हैं। अगेन इसके अंदर मुझे जो है एक एक्स्ट्रा लैंग्वेज का पैरामीटर या फिर आर्ग्यूमेंट जो है पास करना पड़ेगा, और जैसे मैंने इसके अंदर पास किया इसने दिखा दिया इंडिया, because ये एशिया कैलकाटा का था और एग्जैक्ट इसकी जो जियोलॉजिकल लोकेशन है वो इंडिया है इस Mobile Number की। तो इस geo coder dot description for number function की हेल्प से हमें ये पता चल गया कि ये बेसिकली एशिया कैलकाटा का Timezone से बिलोंग करता है। आइडिया जो है इसकी Carrier कंपनी है, एंड एट लास्ट इंडिया जो है इसकी एग्जैक्ट जियो लोकेशन है, यानी जियोलॉजिकल लोकेशन है। और अब जो है सपोज अगर यूज़र कोई wrong phone number input enter करता है तो उसके लिए अगर मुझे चेक करना है तो मैं यहाँ पे use करूँगा प्रिंट फंक्शन के अंदर। मैं यहाँ पे सबसे पहले तो मैं एक मैसेज पास करूँगा कि वैलिड Phone number, because अगर ये वैलिड Phone number है तो आउटपुट मेरा दे ट्रू, अदरवाइज ये दे फॉल्स। तो यहाँ पे मैंने एक सिंपली मैसेज प्रिंट किया है valid phone number, and then इसके अंदर अब मैं phonenumbers लाइब्रेरी का use करते हुए फंक्शन यहाँ पे पास करूँगा मैं इज इज वैलिड नंबर, और इसके पैरेंथेसिस में अगेन फिर यहाँ पे क्या कर दूंगा, हमारा जो है वेरिएबल Mobile Number पास कर दूंगा जहाँ पे हमारा डेटा सेव है, और इसके बाद इसे मैं रन कर दूंगा। और जैसे कि इसने हमें आउटपुट दिया वैलिड Phone number, because ये हमारा Phone number जो है वैलिड है, इसीलिए इसने जो है हमें इस Phone number का Timezone, इसका Carrier कंपनी, इसकी जियोग्राफिकल लोकेशन जो है हमें बताई। और एट लास्ट सपोज़ अगर वो नंबर एग्जिस्ट नहीं करता, वो phone number वैलिड नहीं है, तो क्या इन फ्यूचर उस phone number की पॉसिबिलिटी है कि वो phone number एग्जिस्ट करेगा, ये भी जो है हम एक लाइन की हेल्प से पता कर सकते हैं इन python. तो यहाँ पे भी मैं अगेन क्या करूँगा, प्रिंट फंक्शन के अंदर सबसे पहले एक मैसेज डालूंगा checking possibility of number and then again phone number libraries का use करते हुए उसके अंदर फंक्शन पास करूँगा इस पॉसिबल नंबर एंड उसके अंदर मैं अगेन हमारा वेरिएबल पास कर दूंगा जिसके अंदर हमारा Mobile Number सेव है और इसे मैं रन कर दूंगा। तो इन फ्यूचर सपोज यहाँ पे हमारा क्या था, phone number वैलिड था, तो इसकी पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट करती है, तो इसलिए इसने हमें आउटपुट दिया ट्रू। तो सबसे पहले हमने पैकेज Install किया with the help of pip install phone number command के थ्रू, एंड आफ्टर दैट हमने लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया, phonenumbers और उसके कुछ फंक्शंस को इंपोर्ट किया, Carrier, जियो कोडर और Timezone, जो कि हमें जो है Carrier बताया कि वो बेसिकली किस कंपनी का नंबर है, जियो कोडर उसकी जियोग्राफिकल लोकेशन बताएगा और Timezone कि वो किस Timezone में एग्जिस्ट करता है, किस कॉन्टिनेंट, किस सिटी के Timezone से वो एग्जिस्ट करता है, वो हमें बताएगा। तो इन्हीं फंक्शंस की हेल्प से जो है हमने हमारी ये कुछ आउटपुट फाइंड आउट किए। और सबसे पहले हमने एक इनपुट लिया था जिसके अंदर हम Country कोड के साथ जो है एक नंबर मेंशन करते हैं। तो जैसे ही सपोज मैंने यहाँ पे Country कोड के साथ नंबर यहाँ पे मेंशन किया, उसके बाद हमने आउटपुट दिया एशिया कैलकाटा, जो कि इसने मेरा Timezone बताया कि ये एशिया कॉन्टिनेंट और कैलकाटा सिटी से बिलोंग करता है। इसके बाद इसने हमें क्या बताया, Carrier बताया कि बेसिकली किस Carrier का ये Mobile Number है। तो यहाँ पे वोडाफोन एक Carrier कंपनी है इंडिया की, उसका ये Mobile Number है। आफ्टर दैट वॉशिम महाराष्ट्र, ये जो है एग्जैक्ट उसकी जियोलॉजिकल लोकेशन है कि बेसिकली वॉशिम महाराष्ट्र से वो बिलोंग करता है। और उस Phone number की वैलिडिटी कितनी है, और अगर वैलिडिटी उस Phone number की नहीं है तो इन फ्यूचर क्या वो पॉसिबल है कि वो Phone number एग्जिस्ट करे, ये भी हमने जो है इस वैलिड नंबर की हेल्प से हमने वैलिडिटी चेक की और इस पॉसिबल नंबर की हेल्प से जो है हमने उसकी इन फ्यूचर पॉसिबिलिटी चेक की क्या वो फंक्शन एग्जिस्ट करता है। तो in short line of code की हेल्प से जो है सिंपली हमने एक पैकेज Install किया, उसके फंक्शंस use किया और हमने जो है एक स्मॉल मिनी प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे तैयार कर लिया।